Hello everyone, in this lecture we are going to learn about ammeter. हम लोग देखेंगे एमीटर क्या होता है और कैसे इसका कंस्ट्रक्शन है, कैसे ये काम करता है। तो एमीटर क्या है? एमीटर एक इंस्ट्रूमेंट है जिसकी मदद से हम लोग इलेक्ट्रिक करंट को मेजर करते हैं। जब लार्ज करंट रहेगा तो हम लोग एमीटर की मदद से मेजर करते हैं। तो एमीटर क्या है? एक इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम लोग क्या करते हैं, करंट को मेजर करते हैं। वही वोल्ट मीटर से हम लोग क्या मेजर करते हैं, वोल्टेज मेजर करते हैं। ओम मीटर से रेसिस्टेंस मेजर करते हैं। इससे पहले हम लोग गैल्वेनोमीटर पढ़े हैं। गैल्वेनोमीटर की मदद से हम लोग स्मॉल करंट और स्मॉल वोल्टेज मेजर करते हैं। जब लार्ज करंट होगा तब एमीटर का यूज करेंगे। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं एमीटर क्या है। कह रहा है the measuring instrument which is used for the measurement of electric current is known as ammeter. Ammeter क्या है? एक ऐसा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है जिसकी मदद से हम लोग इलेक्ट्रिक करंट को मेजर करते हैं, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एमीटर बोलते हैं। It is constructed using a galvanometer and a shunt resistance. देखिए दो चीज आया, जब हम लोग एमीटर का कंस्ट्रक्शन करेंगे तो दो चीज का यूज होगा, एक गैल्वेनोमीटर का और एक शंट रेसिस्टेंस का। शंट रेसिस्टेंस मीन्स पैरेलल में एक रेसिस्टेंस को हम लोग लगाते हैं। अब यहाँ पे देखिए the circuit arrangement of an ammeter is shown in figure. यहाँ पे आप फिगर में देख सकते हैं एमीटर का सर्किट अरेंजमेंट। अगर इस फिगर को आप देखेंगे तो यहाँ पे देखेंगे एक शंट रेसिस्टेंस है आर एस एच, जिसको हम लोग शंट रेसिस्टेंस बोलते हैं, जिसका वैल्यू क्या होता है, लो होता है। आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है एमीटर में जो शंट रेसिस्टेंस यूज करते हैं उसका वैल्यू क्या होता है, लो होता है या हाई होता है। तो शंट रेसिस्टेंस का वैल्यू लो होता है। सेकेंड चीज, जो शंट रेसिस्टेंस हम लोग यूज करते हैं वो पीएमएमसी या गैल्वेनोमीटर के सीरीज में यूज करते हैं या पैरेलल में। तो एमीटर के केस में हम लोग शंट रेसिस्टेंस को पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, जो आपका मीटर है पीएमएमसी मीटर है उसके पैरेलल में कनेक्ट करते हैं। अब देखिए ये आपका सर्किट अरेंजमेंट है, यहाँ पे आई है, टोटल करंट है जिसको आपको मेजर करना है। यहाँ ये शंट रेसिस्टेंस में जो करंट आ रहा है उसको हम लोग आई एस एच कर दिए, शंट करंट। और जो ये जो पीएमएमसी मीटर है, permanent magnet moving coil instrument, या आप गैल्वेनोमीटर बोलिए, उसका इंटरनल रेसिस्टेंस क्या है, आर एम है। और इसमें जो इस मीटर में जो है पीएमएमसी मीटर में जो करंट आ रहा है वो क्या है, आई एम है।
तो यहाँ पे देखिए, when a large currents are to be measured, जब हमको लार्ज करंट मेजर करना है, the major part of the current is bypass through a low resistance called shunt. जो मेजर पार्ट होता है करंट का, जो ज़्यादा करंट होता है, उसको हम लोग क्या करते हैं, ये शंट रेसिस्टेंस है, इसका वैल्यू लो होता है, जहाँ पे रेसिस्टेंस लो होगा वहाँ पे करंट ज़्यादा फ्लो करेगा। तो यहाँ इससे क्या होता है, इस रेसिस्टेंस से हम लोग मैक्सिमम शंट करंट को पास कर लेते हैं। The resistance of the shunt can be calculated as follows. अब हम लोग शंट रेसिस्टेंस का वैल्यू को कैसे कैलकुलेट करेंगे, कितना रखेंगे जो ये मैक्सिमम करंट इधर से पास कर सके। तो यहाँ पे देखिए, ये हम लोग देखिए जितना भी यूज किए हैं उसको डिनोट यहाँ पे किए हैं। जैसे कि आर एम है, आर एम क्या है, internal resistance of meter, meter means galvanometer या पीएमएमसी है, permanent magnet moving coil instrument, जिससे हम लोग क्या करते हैं, डीसी करंट या वोल्टेज मेजर करते हैं। तो यहाँ पे आर एम क्या है, इंटरनल रेसिस्टेंस ऑफ मीटर लिखिए या गैल्वेनोमीटर लिखिए। I am क्या है, इंटरनल, I am देखिए करंट थ्रू द मीटर, ये जो गैल्वेनोमीटर है उसमें जो करंट आ रहा है उसको हम लोग I am से डिनोट कर दिए। आर एस एच क्या है, ये आपका शंट रेसिस्टेंस है, क्या है, shunt resistance, resistance of the shunt, shunt means parallel arm, तो शंट रेसिस्टेंस है जिसका वैल्यू क्या होता है, लो होता है। अब देखिए आई क्या है, current of the circuit to be measure, ये आपका टोटल करंट है जिसको आपको मेजर करना है। तो यहाँ पे देखिए ये आपका आई है, यही करंट जो है शंट करंट भी इधर भी आएगा और इधर भी आएगा। मीन्स अगर यहाँ पे बात करें, इस नोड पे देखें तो I is equal to क्या हो गया, I S H plus I M, यही करंट तो इसमें भी आ रहा है और इसमें भी जा रहा है, तो I is equal to क्या हो जाएगा, I M plus I S H. यहाँ से I S H is equal to क्या हो जाएगा, I S H is equal to I minus I M, तो यहाँ से I S H is equal to आ गया आई माइनस I am. अब देखिए ये क्या है, ये जो पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट है और ये जो शंट रेसिस्टेंस दोनों क्या है, पैरेलल में कनेक्टेड है, पैरेलल में कनेक्टेड है। और हम लोग जानते हैं पैरेलल कनेक्शन में वोल्टेज क्या होता है, सेम होता है, करंट क्या होता है, डिफरेंट होता है। वही सीरीज कनेक्शन में करंट सेम होता है, वोल्टेज डिफरेंट होता है। तो यहाँ पे पैरेलल है, इसके पैरेलल में कनेक्ट किया गया है, तो इसके क्रॉस जो वोल्टेज होगा वही इसके क्रॉस भी वोल्टेज होगा, क्योंकि पैरेलल कनेक्शन है। यहाँ पे वही चीज लिखा गया है, also since the voltage drop across the shunt and the meter is same, इसके क्रॉस जो वोल्टेज होगा वही इसके क्रॉस भी वोल्टेज होगा, सेम होगा। तो इसमें वोल्टेज कितना होगा, ये शंट आर्म में देखिए I S H into R S H, V is equal to क्या होता है, I R होता है। तो यहाँ पे I S H into R S H हो गया, तो I S H into R S H is equal to क्या हो जाएगा, इसमें जो आपका वोल्टेज कितना हो जाएगा, I M into R M, V is equal to I R, तो I M into R M, यहाँ से आर एस एच निकाल दीजिए तो R S H is equal to क्या हो जाएगा, I am R M बटे I S H. और हम लोग देखिए I S H is equal to क्या निकाले हैं, I I minus I M. तो यहाँ से I S H equal to हम लोग लिख सकते हैं आई माइनस I am. तो यहाँ पे R S H equal to क्या हो जाएगा, I am R M बट्टे आई माइनस I am. तो यहाँ से हम लोग शंट रेसिस्टेंस को कैलकुलेट कर लेंगे। तो आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन में पूछ सकता है, ऑब्जेक्टिव में भी पूछता है, आपको शंट रेसिस्टेंस निकालने के लिए पूछ देगा, आपको दो कोई दे देगा, I am दे देगा, आर एम दे देगा और टोटल करंट का वैल्यू दे देगा, या I S H दे देगा, आपको दोनों ये भी यूज करना पड़ सकता है। अगर आपको I S H I am दे देगा, आर एम दे देगा तो आर एस एच निकल जाएगा, या आपको टोटल करंट I दे देगा, I am दे देगा और आर एम दे देगा, फिर भी आप आर एस एच निकाल सकते हैं। तो इसको आपको ध्यान पे रखना है, यहाँ से आपको शंट रेसिस्टेंस का वैल्यू निकालना है। और हम जो बताए हैं शंट रेसिस्टेंस का वैल्यू लो होता है और हम लोग पैरेलल में कनेक्ट करते हैं, जो आपको सर्किट में दिख रहा है। तो इस पे हम लोग एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन को कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन है, a 1 milli ampere galvanometer with an internal resistance of 100 ohm is to be converted into a 0 to 100 milli ampere ammeter. एक आपका गैल्वेनोमीटर है, एक आपका पीएमएमसी मीटर है जो 1 मिली एमीटर का है, जिसका इंटरनल रेसिस्टेंस कितना है 1 मिली एमीटर, और उसको उसका इंटरनल रेसिस्टेंस है 100 ओम, उसको कन्वर्ट करना है 100 मिली एमीटर एमीटर में। तो शंट रेसिस्टेंस लग पूछ रहा है आपको, calculate the shunt resistance required, कितना ओम का शंट रेसिस्टेंस चाहिए। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को। यहाँ पे देखिए एक गैल्वे a 1 millimetre galvanometer with an internal resistance means I am कितना दिया है, गैल्वेनोमीटर का करंट, करंट कितना है 1 मिली एम्पेयर, और इंटरनल रेसिस्टेंस मीन्स क्या दिया है, इस गैल्वेनोमीटर का आर एम दिया है, मीटर का रेसिस्टेंस कितना है 100 ओम दिया है। और क्या दिया है, is to be converted to a 0 to 100 ohm ammeter means I is equal to कितना है 0 टू 100 मीन्स इसका कितना हो गया टोटल 100 मिली एमीटर का हो गया। रेंज है 0 से 100 मिलीमीटर, तो मैक्सिमम कितना हो गया 100 मिलीमीटर। अब देखिए शंट रेसिस्टेंस कैलकुलेट करने के लिए बोल रहा है, आपको क्वेश्चन में पूछ रहा है आर एस एच क्या होगा। तो आपको पता है फार्मूला क्या अभी बताए हैं, R S H is equal to I M R M बटे I minus I M. Put कर दीजिए इस पे, I am कितना है 1 millimetre, 1 millimetre into R M कितना है 100 ओम बटे आई कितना है, आई है 100 मिलीमीटर माइनस I am कितना है 1 मिलीमीटर। सब मिलीमीटर और ओम में है तो किसी को कन्वर्ट करने का जरूरी नहीं है। तो अब कितना आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे आपको आ जाएगा One hundred into one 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 hundred हो जाएगा। यहाँ पे वन हंड्रेड बट्टे एक सौ में से वन गया, कितना हो गया? नाइन्टी नाइन क्यों नहीं आ जाएगा इसका यूनिट क्या हो जाएगा? आर एस एच है शंट रेसिस्टेंस रेसिस्टेंस का यूनिट क्या होगा? ओम होगा। तो यहाँ पे एक सौ बट्टे निन्यानवे को कैलकुलेट किया कितना आ जाएगा? One point zero one ohm. Clear है? तो यहाँ पे जो शंट रेसिस्टेंस चाहिए कन्वर्ट करने के लिए zero to one hundred millimetre ammeter में कितना शंट रेसिस्टेंस चाहिए? One point zero one ohm का शंट रेसिस्टेंस चाहिए। अब देखिए इसके बाद एक टर्म आता है मल्टीप्लाइंग पावर। मल्टीप्लाइंग पावर क्या होता है? It is the ratio of total current. Total current means I की बात हो रही है। Total current to the current in the movement या मीटर, मीटर का जो मूवमेंट होता है उसमें कितना करंट है, मींस कह रहा है is called multiplying power of shunt. Multiplying power को हम लोग स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। क्या करते हैं? स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। तो मल्टीप्लाइंग पावर क्या होता है? It is the ratio of total current to the current in the movement या मल्टी या गैल्वेनोमीटर बोलिए, मींस I बटे I am, total current बटे करंट इन द मूवमेंट, तो आई बटे I am. यहां से देखिए हम लोग मल्टीप्लाइंग पावर को स्मॉल एम से डिनोट करते हैं। अब एम is equal to क्या हो गया? वन प्लस आर एम बटे आर एस एच, ये टर्म। अब आप पूछिएगा ये कहां से आया, तो देखिए हम लोग पहले ही देख चुके हैं। यहां पे देखिए R S H is equal to क्या होता है? I am R M बटे आई माइनस I am होता है, ये तो पता है आपको। अब इसको कैलकुलेट कर लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिए तो क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई कीजिए तो क्या आ जाएगा, I R S H minus I M into R S H equal to क्या आ जाएगा, I M R M. I M I M को एक साइड कर लीजिए, ये इसको इधर ले जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो आई बटे R S H equal to क्या आ जाएगा, I am को कॉमन ले लीजिए, R M plus R S H हो जाएगा। इसको इधर ले जाइएगा तो कॉमन लीजिएगा, I am तो आ जाएगा। अब देखिए आई बट आई बटे I am equal to क्या आ जाएगा, R M plus R S H बटे आर एस एच। इसको कैलकुलेट कीजिएगा तो क्या आ जाएगा, इसको कैलकुलेट करने पे आर एम बटे R S H plus R S H बटे आर एस एच वन हो जाएगा। तो आई बटे I am क्या है, आई बटे I am क्या है, स्मॉल एम है, तो मल्टीप्लाइंग पावर है, एम इक्वल टू क्या हो गया, वन प्लस आर एम बटे आर एस एच, यही चीज तो लिखे हैं, यहां से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके निकाल लिए, तो एम इक्वल टू क्या हो गया, वन प्लस आर एम बटे R S H. R M क्या है, जो मीटर है उसका रेसिस्टेंस है, R S H shunt resistance है जो कि लो वैल्यू होता है, लो रेसिस्टेंस होता है। देखिए यहाँ पे भी आपका जो रेसिस्टेंस आया बहुत ही लो है, वन पॉइंट जीरो वन ओम है।
तो यहाँ से M is equal to one plus R M बटे आर एस एच आ गया। अब देखिए यहीं से इसी इक्वेशन से यहाँ से शंट रेसिस्टेंस कितना हो गया, resistance of the shunt, shunt कर, आप कर लीजिए यहाँ से एम is equal to कितना है, वन प्लस आर एम बटे आर एस एच है। तो यहाँ से कर लीजिए एम वन को इधर लाइए तो क्या हो जाएगा, one M minus one equal to R M बटे आर एस एच। यहाँ से R S H equal to क्या हो जाएगा, R S H equal to R M बटे एम माइनस वन। तो देखिए जब आपको मल्टीप्लाइंग पावर निकालने के लिए पूछेगा तो या तो दो अगर करंट दिया हुआ तो यहाँ से निकाल सकते हैं, या अगर रेसिस्टेंस दिया है तो आप वन प्लस आर एम बटे आर एस एच से निकाल सकते हैं, या आपको शंट रेसिस्टेंस निकालने के लिए पूछ रहा है तो आर एम बटे एम माइनस वन यहाँ से आप निकाल सकते हैं। इसी को बस वन को इधर कीजिए और फिर आर एस एच निकाल लीजिए। अब देखिए एक क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन को भी हम चर्चा करते हैं। इसी आपका मल्टीप्लाइंग पावर पे क्वेश्चन है। तो देखिए क्वेश्चन है find the multiplying power of a shunt of 200 ohm resistance. Means shunt resistance कितना दिया है, 200 ओम दिया है। Resistance ohm use with a galvanometer of 1000 ohm resistance. एक गैल्वेनोमीटर में यूज किया जाता है जिसका रेसिस्टेंस कितना है 1000, मींस आर एम कितना दिया है 1000 ओम दिया है। Determine the value of shunt resistance to give multiplying power of 50। दो क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है फाइंड द मल्टीप्लाइंग पावर और दूसरा क्वेश्चन में क्या है, मल्टीप्लाइंग पावर दिया हुआ है, शंट रेसिस्टेंस पूछ रहा है। तो पहले हम लोग मल्टीप्लाइंग पावर निकालेंगे, मल्टीप्लाइंग पावर निकालेंगे, आर एस एच और आर एम दिया है तो इस फार्मूला को यूज कर लीजिए। तो यहाँ से M multiplying power M equal to क्या आ जाएगा, multiplying power M equal to क्या हो जाएगा, वन प्लस आर एम बट्टे आर एस एच। पुट कर दीजिए, वन प्लस आर एम कितना है, आर एम है वन थाउजेंड, वन थाउजेंड बट्टे टू हंड्रेड कितना आ जाएगा, वन प्लस इसको काटने पे फाइव आ जाएगा, one plus five equal to six ohm, sorry ohm तो नहीं होगा, यहाँ पे मल्टीप्लाइंग पावर है तो एम का वैल्यू कितना आ गया, सिक्स आ गया। वन प्लस फाइव कितना हो गया, सिक्स आ गया। मल्टीप्लाइंग पावर का वैल्यू सिक्स आ गया। और ये क्योंकि रेशियो है करंट, दो करंट का रेशियो है तो यूनिटलेस होगा, मल्टीप्लाइंग पावर का केवल वैल्यू होगा, तो सिक्स हो गया। अब सेकेंड क्वेश्चन है, मल्टीप्लाइंग पावर आपको दिया हुआ है फिफ्टी, मल्टीप्लाइंग पावर इसी क्वेश्चन में दिया हुआ है फिफ्टी और आपसे शंट रेसिस्टेंस पूछ रहा है और आर एम भी आपको पता है, तो ये फार्मूला का अप्लाई कर दीजिए यहाँ पे R S S shunt resistance के लिए। तो R S H equal to क्या आ जाएगा, आर एम बट्टे M minus one. R M कितना है, आर एम यहाँ पे गिवन है वन थाउजेंड, तो वन थाउजेंड बट्टे एम कितना दिया है, फिफ्टी दिया है, तो फिफ्टी माइनस वन कितना आ गया, वन थाउजेंड बट्टे फोर्टी नाइन। तो कितना इसको सॉल्व करने पे कितना आ जाएगा? Twenty point four ohm. Twenty point four ohm आपका आ जाएगा, इसका शंट रेसिस्टेंस का वैल्यू आ जाएगा। तो हम लोग देखे जो एक तो गैल्वेनोमीटर इस पे क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए, इस फार्मूला पे शंट रेसिस्टेंस निकाल लिए, फिर मल्टीप्लाइंग पावर देखे, फिर हम उस पर क्वेश्चन देख लिए। अब जो हम लोग शंट रेसिस्टेंस जो हम लोग यूज करते हैं एमीटर में, वो डीसी के लिए, डीसी इंस्ट्रूमेंट के लिए, डीसी इंस्ट्रूमेंट के लिए हम लोग मैंगनीन का यूज करते हैं, मैंगनीन का हम लोग यूज करते हैं डीसी इंस्ट्रूमेंट के लिए। और एसी सर्किट के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं? एसी सर्किट के लिए हम लोग कॉन्स्टेंटम का यूज करते हैं, कॉन्स्टेंटम। तो डीसी के लिए हम लोग मैंगनीन का यूज करते हैं, डीसी के लिए मैंगनीन का यूज करते हैं जो शंट रेजिस्टेंस यूज करते हैं, और एसी के लिए कॉन्स्टेंटम का यूज करते हैं। आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है जो किसका यूज करते हैं, तो डीसी के लिए मैंगनीन का और एसी के लिए कॉन्स्टेंटम का यूज करते हैं। तो इस लेक्चर में हम लोग देखे एमीटर क्या होता है, मल्टीप्लाइंग पावर देखे, उस पर क्वेश्चन देखे, देखे शंट रेसिस्टेंस का वैल्यू क्या होता है, लो होता है, कैसे कनेक्ट करते हैं। Thank you for watching this video, thank you so much.